दोस्तों आज के इस video में मैं आपको dd free dish setup box के अंदर सारे के सारे जो चैनल्स है उनको ऐड करने का बिल्कुल सिंपल तरीका इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। और यहां पर मैं टोटल पांच फ्रीक्वेंसी यूज करने वाला हूं और पांच फ्रीक्वेंसी पे दोस्तों आपके dd free dish के सेटअप बॉक्स के अंदर सारे के सारे चैनल ऐड हो जाएंगे। तो अगर दोस्तों आपकी प्रॉब्लम है कि आपके सेटअप बॉक्स में सारे चैनल ऐड नहीं होते हैं, या फिर कुछ लोगों की प्रॉब्लम्स है कि उनके सेटअप बॉक्स में केवल अठारह चैनल ही ऐड होते हैं, कुछ लोगों की यहाँ पे प्रॉब्लम है कि उनके सेटअप बॉक्स में केवल 40 चैनल ही ऐड होते हैं, तो काफ़ी सारे लोगों की काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। तो सारी प्रॉब्लम दोस्तों आज आपकी दूर होने वाली हैं, क्योंकि दोस्तों सारे के सारे वो चैनल जो कि dd free dish के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं वो आपको यहाँ पे मैं केवल पाँच फ्रीक्वेंसी यूज करके यहाँ पे ऐड करके आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पे चैनल ऐड करने के बाद दोस्तों आपको कंप्लीट यहाँ पे चैनल लिस्ट में दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं चैनल्स को ऐड करने के लिए dd free dish के सारे चैनल को ऐड करने के लिए मैं दोस्तों यहाँ पे क्या करूँगा कि मेरे सेटअप बॉक्स के अंदर जो पहले से चैनल ऐड है इनको यहाँ पे पूरी तरीके से डिलीट करूंगा, ताकि दोस्तों आपको यहाँ पे पूरी और सही जानकारी मिल सके। तो डिलीट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, रिमोट का मेन्यू बटन प्रेस करना है सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पे एडिट प्रोग्राम में जाकर के यहाँ पे दोस्तों डिलीट ऑल प्रोग्राम का ऑप्शन मिलेगा, तो सबको यहाँ पे डिलीट कर देना है। इसी तरीके से दोस्तों हमें रेडियो चैनल इसको भी डिलीट कर देना है, तो रेडियो चैनल इस पर जाना है सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों मेन्यू बटन प्रेस करके वापस एडिट प्रोग्राम में आकर के वापस डिलीट ऑल प्रोग्राम में आकर के वापस दोस्तों यहाँ पे ओके बटन दबा देना है। तो इस तरीके से रेडियो चैनल भी डिलीट हो जाएंगे। अब दोस्तों हम वापस टीवी चैनल इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये मैंने टीवी चैनल सेलेक्ट कर लिया है, देख सकते हैं नो टीवी प्रोग्राम यहाँ पे लिखा आ रहा है। अभी दोस्तों आपके सामने जो dd free dish के चैनल्स हैं, सारे चैनल हैं, उनको यहाँ पे ऐड करके मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं टोटल पांच फ्रीक्वेंसियाँ यूज करूंगा। तो चलिए इन पांच फ्रीक्वेंसी को डालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले रिमोट का मेन्यू बटन प्रेस करेंगे और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हम चलेंगे प्रोग्राम सेटअप में। प्रोग्राम सेटअप में आने के बाद दोस्तों ऐड न्यू प्रोग्राम में आएंगे और ऐड न्यू प्रोग्राम में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले एल एम फ्रीक्वेंसी को हमें चेंज कर देना है। जीरो इक्यावन पचास की जगह में जीरो नौ हज़ार सात सौ पचास यहाँ पे कर देना है दोनों कॉलम में। तो चलिए यहाँ दूसरे कॉलम में भी हम जीरो नौ हज़ार सात सौ पचास कर देते हैं। तो एल एन फ्रीक्वेंसी हमने चेंज कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे जो पांच फ्रीक्वेंसी हम बता रहा हूँ, जिसमें सबसे पहली फ्रीक्वेंसी है ग्यारह जीरो नब्बे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप ग्यारह जीरो नब्बे डाल लीजिए। तो चलिए हम ग्यारह जीरो नब्बे यहाँ पे डालते हैं। पहली फ्रीक्वेंसी मैंने यहाँ पे डाल ली है। अब इस ग्यारह जीरो नब्बे के लिए दोस्तों यहाँ पे जो सिंबल रेट डालना है वो डालना है उनतीस हज़ार पाँच सौ। तो चलिए यहाँ पे उनतीस हज़ार पाँच सौ कर लेते हैं। तो ये यहाँ पर उनतीस हज़ार पाँच सौ कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे जो पोलैरिटी है इस फ्रीक्वेंसी के लिए वो है वर्टिकल। तो एच की जगह हमें क्या कर देना है, यहाँ पे वी कर देना है और बाकी नीचे बाईस की को ऑफ रखना है, डीसी क्यूसी को ऑफ रखना है, मोड को फ्री करना है। बस ये सेटिंग करनी है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए इस फ्रीक्वेंसी पे हम चैनल स्कैन करते हैं। चैनल स्कैन करने के लिए दोस्तों आपको रिमोट का ओके बटन दबाना होगा। तो चलिए हम ओके बटन दबाते हैं रिमोट का। तो देख सकते हैं इस फ्रीक्वेंसी पे हमको 18 चैनल दोस्तों यहाँ पे मिल चुके हैं। अब चलिए दोस्तों हम दूसरी फ्रीक्वेंसी यहाँ पर आपको ऐड करके बताते हैं। तो वापस ऐड न्यू प्रोग्राम में आपको चले जाना है और यहाँ पर ऐड न्यू प्रोग्राम में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो एल एम फ्रीक्वेंसी है इसको चेंज नहीं करना है, जीरो नाइन सेवन फाइव जीरो रहेगा हर बार। और केवल यहाँ पे जो ट्रांस फ्रीक्वेंसी है, सिंबल रेट है, पोलैरिटी, यही हमको चेंज करना है। तो चलिए इस बार हम ट्रांस फ्रीक्वेंसी डालेंगे ग्यारह एक सौ इकहत्तर। चलिए हम यहाँ पे ग्यारह एक सौ इकहत्तर डाल देते हैं।
तो ग्यारह एक सौ इकहत्तर मैंने डाल दिया है और सिंबल रेट यहाँ पे उनतीस हज़ार पाँच सौ ही रखेंगे, पॉलिटी वर्टिकल ही रखेंगे और बाईस के डी सी ऑफ ही रखेंगे और मोड यहाँ पे फ्री करेंगे। ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों इसका जो रिमोट का ओके बटन है उसको दबाते हैं तो इस फ्रीक्वेंसी पे चैनल स्कैन हो जाएंगे। तो देख सकते हैं इस फ्रीक्वेंसी पे हमको अठारह चैनल दोस्तों यहाँ पे मिल चुके हैं। अब चलिए दोस्तों तीसरी फ्रीक्वेंसी डालते हैं। तीसरी फ्रीक्वेंसी डालने के लिए भी वापस एड न्यू प्रोग्राम में जाना है और वापस दोस्तों यहाँ पे एल एन फ्रीक्वेंसी को छेड़ना नहीं है, जीरो नाइन सेवन फाइव जीरो रखना है। और इस बार दोस्तों हम फ्रीक्वेंसी डालेंगे ग्यारह चार सौ सत्तर। चलिए हम यहाँ पे ग्यारह चार सौ सत्तर डालते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे ग्यारह चार सौ सत्तर डाल दिया है। सिंपल रेट और क्वालिटी दोस्तों यहाँ पे वही रहेगी उनतीस हज़ार पाँच सौ और वर्टिकल, और बाईस के और डी सी क्यू सी ऑफ रहेगा। मोड यहाँ पे फ्री करना है और सिंपली रिमोट का ओके बटन दबाना है। तो देखते हैं यहाँ पे भी दोस्तों अठारह चैनल स्कैन हो चुके हैं इस फ्रीक्वेंसी पे भी। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी हम डालते हैं। एड न्यू प्रोग्राम में वापस जाना है और वापस दोस्तों यहाँ पे एल एन फ्रीक्वेंसी को चेंज नहीं करना है, ट्रांस फ्रीक्वेंसी पे आ जाना है और इस बार हम फ्रीक्वेंसी डालेंगे यहाँ पे ग्यारह पाँच सौ दस। चलिए हम यहाँ पे ग्यारह पाँच सौ दस कर देते हैं। ये ग्यारह पाँच सौ दस हमने कर दिया है और सिंपल रेट उनतीस हज़ार पाँच सौ रहने वाला है। यहाँ पर भी क्वालिटी भी वर्टिकल रहने वाली है और बाईस के और डी सी क्यू सी ऑफ रखना है, मोड यहाँ पे फ्री करना है और रिमोट का ओके बटन दबाना है तो चैनल स्कैन हो जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बीस चैनल हमारे इस फ्रीक्वेंसी पे ऐड हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी डालते हैं। तो वापस एड न्यू प्रोग्राम में जा कर के वापस हमें ट्रांस फ्रीक्वेंसी पे चले जाना है। एल एन फ्रीक्वेंसी को नाइन सेवन फाइव जीरो ही रखना है और ट्रांस फ्रीक्वेंसी दोस्तों इस बार डालेंगे हम ग्यारह पाँच सौ पचास। तो चलिए ग्यारह पाँच सौ पचास कर देते हैं और सिंपल रेट उनतीस हज़ार पाँच सौ ही रखना है, पॉलिटी वर्टिकल ही रखना है, बाईस के डी सी क्यू सी ऑफ रखना है, मोड यहाँ पे फ्री करना है। बस यहाँ पे ये सेटिंग करके रिमोट का ओके बटन दबाना है। तो यहाँ पे मैंने ओके बटन दबा दिया है। देख सकते हैं बीस चैनल हमारे सेटअप बॉक्स में यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। तो दोस्तों टोटल मैंने यहाँ पे पांच फ्रीक्वेंसियाँ यहाँ पे मैनुअली यहाँ पे जो है ऐड न्यू प्रोग्राम में जाकर के डाल दिया है और यहाँ पे सारे चैनल आपको ऐड करके बता दिया है। चलिए हम यहाँ पे चैनल इस पे चलते हैं और आपको चैनल्स भी बता देते हैं। तो वापस मेन्यू बटन पर प्रेस करके हम यहाँ से बैक हो लेते हैं और देख सकते हैं हमारे सेटअप बॉक्स में नाइन्टी फोर चैनल दोस्तों यहाँ पे ऐड हो चुके हैं, जिसके अंदर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो पहली फ्रीक्वेंसी थी ग्यारह जीरो नब्बे, इसके ऊपर डीडी नेशनल है, डीडी न्यूज़ है, डीडी किसान है, नाइन एक्स एम है, नज़ारा है, सन मराठी है, सौ बॉक्स है, डीडी गिरनार है, बी फोर यू म्यूज़िक है, रापचिक चैनल है, बी फोर यू भोजपुरी है, बी फोर यू मूवीज़ हैं, गुड न्यूज़ टुडे हैं, न्यूज़ ट्वेंटी फोर थिंक हैं, समराव उमंग हैं, धमाल यहाँ पे हैं, ऑल टाइम मूवीज़ यहाँ पे हैं, मनोरंजन प्राइम यहाँ पे हैं। इसके अलावा ग्यारह एक सौ इकहत्तर जो हमने फ्रिक्वेंसी डाली थी उस पर दोस्तों यहाँ पे मनोरंजन ग्रांड है, पॉपुलर टीवी है, डीडी तमिल है, डीडी पंजाबी है, डीडी सह्याद्री है, फ़कत मराठी है, स्पोर्ट एटीन खेल हैं, संसद टीवी हैं और नीचे समराव टीवी हैं और दंगल है, भोजपुरी सिनेमा है, जी बाइस्कोप है, सन नियो है, गोल्ड माइंस है, द क्यू हैं, सिनेप्लेक्स बॉलीवुड हैं, गोल्ड माइंस बॉलीवुड हैं। और इसके अलावा दोस्तों हमने ग्यारह चार सौ सत्तर जो फ्रिक्वेंसी डाली थी उस पर आप देख सकते हैं डंगल टू हैं, रिश्ते सिनेप्लेक्स हैं, मूवी प्लस हैं, मनोरंजन मूवी हैं, बिग मैजिक हैं, बी फोर यू कड़क हैं, मनोरंजन टीवी हैं, टीवी नाइन भारतवर्ष हैं, आस्था है, फिल्म अच्छी भोजपुरी हैं, यूनिक टीवी हैं, जी अनमोल सिनेमा है, एन डी टी वी इंडिया है, स्टार गोल्ड सील है, जी न्यूज़ है, गोल्ड मीन्स मूवीज़ हैं, चुंबक टीवी हैं, संस्कार टीवी हैं। और जो ग्यारह पाँच सौ दस हमने फ्रिक्वेंसी डाली थी उस पर देख सकते हैं स्टार उत्सव मूवीज़ हैं, न्यूज़ एटीन इंडिया हैं, इशारा टीवी हैं, सोनीवा है, इंडिया डेली लाइव है, डीडी इंडिया है, पीयर टीवी है, मस्ती है, साधना टीवी है, इंडिया टीवी है, न्यूज़ नेशन है, टाइम नौ नौ भारत हैं, रिपब्लिक भारत हैं, आज तक हैं, एबीपी न्यूज़ हैं और एक्शन सिनेमा है, जी चित्रमन है, जी पंजाबी हैं, जी अनमोल सिनेमा है, डीडी भारती हैं। और जो हमने ग्यारह पाँच सौ पचास फ्रीक्वेंसी डाली थी उस पर आप देख सकते हैं दूरदर्शन के चैनल डीडी यादगिरी हैं, डीडी यूपी हैं, डीडी हिमाचल प्रदेश हैं, डीडी राजस्थान है, डीडी स्पोर्ट हैं, डीडी बिहार हैं, डीडी झारखंड हैं, डीडी एमपी है, डीडी त्रिपुरा है, डीडी छत्तीसगढ़ है, डीडी कश्मीर है, डीडी चंदाना है, डीडी उत्तराखंड है, डीडी सप्तगिरी है, डीडी मलयालम है, डीडी आसाम है, डीडी उड़िया है, डीडी अनुप्रभा है, डीडी बेंगला है और आरटी चैनल है। दोस्तों यहाँ पे जो dd free dish के द्वारा एम पी जी टू टाइप के सेटअप बॉक्स में जो चैनल प्रोवाइड कराए जाते हैं वो टोटल 94 चैनल हैं जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। टोटल जो चैनल्स हैं 94 उनको मैंने यहाँ पे ऐड करके आपको बता दिया है। तो आशा करता हूँ कि आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं चैनल नहीं ऐड होने की वो दोस्तों यहाँ पे आपकी दूर हो गई होगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो पांच फ्रीक्वेंसी है उसको यहाँ पे मैनुअली डाल के उस फ्रीक्वेंसी पे चैनल को स्कैन करके बताया है। तो दोस्तों अगर आपके सेटअप बॉक्स में कोई चैनल नहीं आ रहा है तो आप जो मैंने जो तरीका बताया उसको फॉलो कीजिएगा, आपके सेटअप बॉक्स के अंदर सारे चैनल ऐड हो जाएंगे। अगर दोस्तों फिर भी आपके सेटअप बॉक्स में कोई चैनल ऐड नहीं होता है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, आप मुझे मेल कीजिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहें।